तो है गाइस, मैं आप सभी को स्वागत करता हूँ मेरे चैनल पर। तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं Orient green power stock के बारे में कि आप लोग को अभी ये खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए। तो साथ ही मैं इसका कुछ गुड न्यूज़ और कुछ बैड न्यूज़ भी देने वाला हूँ, तो इसलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो दोस्तों अगर मैं इसके बारे में बोलूँ तो ये बेसिकली एक एनर्जी का स्टॉक है जो किसमें काम करते हैं, रिन्यूएबल सोर्सेज में ज़्यादा काम करते हैं। जैसे कि आप लोग को बोलो अगर जो सोलर होता है, जो सन होता है, तो उससे जो एनर्जी आता है, तो ऐसे एग्जाम्पल होता है एक रिन्यूएबल एनर्जी का। तो सोलर एनर्जी इसका एक एग्जाम्पल है। तो अगर मैं आप लोग को इसका एनालिसिस करके बताऊँ तो पहले मैं इसका आप लोग को फंडामेंटल एनालिसिस करके बताता हूँ। तो दोस्तों इसका अगर करेंट प्राइस बोलूँ तो अभी ये फिफ्टीन पॉइंट थ्री रुपीज़ का है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, और ऑल टाइम हाई गया था फिफ्टीन पॉइंट सिक्स रुपीज़ का और ऑल टाइम लो one point seven five rupees का। तो अभी जो इसका करेंट प्राइस है वो ऑल टाइम हाई के लगभग सामने में ही है। तो इसका जो डिविडेंड यील्ड वो जीरो के आसपास में है। तो अगर आप लोग को बोलूँ तो डिविडेंड यील्ड ज़ीरो होना इतना भी निगेटिव पॉइंट नहीं है, क्योंकि एक पेनी स्टॉक है। जब ये पेनी स्टॉक अच्छा हो जाएगा, बड़ा स्टॉक हो जाएगा, तो तब ये आप लोग को बोलूँ तो डिविडेंड यील्ड देना शुरू करेगा। तो ये इतना भी निगेटिव पॉइंट नहीं है। तो इसके बाद इसका अगर मैं आर ओ सी बोलूँ तो ये three point nine nine percent का है, जो मुझे बहुत ही कम लगा, क्योंकि अगर आप लोग को मिनिमम बोलूँ तो फिफ्टीन रुपीज़ का होना चाहिए, और पेनी स्टॉक से अगर मैं बोलूँ तो ये एट या फिर नाइन परसेंट तो होना ही चाहिए, पर इसका बहुत ही कम है। तो इसके बाद दोस्तों इसका जो आर ओ ई वो निगेटिव में है, जो कि ये भी एक निगेटिव पॉइंट है। तो इसके बाद इसका जो डेप्थ, तो इसमें भी मुझे निगेटिव पॉइंट लगा, क्योंकि इसका जो डेप्थ वो ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू इसका मार्केट कैप। इसका डेप्थ है ऑलमोस्ट ट्वेल्व हंड्रेड करोड़ के आसपास में और इसका मार्केट कैप इलेवन हंड्रेड का है, जो कि एक निगेटिव पॉइंट है। तो इसके बाद दोस्तों ई पी एस के बारे में अगर मैं बोलूँ तो आप लोगों को ये भी निगेटिव में है। तो अगर ओवरऑल मैं फंडामेंटली इसका बोलूँ तो ये मुझे वीक लगा। तो नेक्स्ट अगर मैं इसका आप लोग को रिटर्न के बारे में बोलूँ तो इसका जो शॉर्ट टर्म का रिटर्न, जो कि वन ईयर का रिटर्न, वो फाइव हंड्रेड परसेंट का है, जो कि बहुत ही अच्छा बात है। पर मुझे निगेटिव पॉइंट लगा इसका मिड टर्म और लॉन्ग टर्म में। क्यों दोस्तों देखिए, मैंने जैसे कि बोला था एक अच्छा स्टॉक का निशानी होता है कि शॉर्ट टर्म में भले रिटर्न कम दे, पर मिड टर्म और लॉन्ग टर्म में उससे ज़्यादा होना चाहिए। पर इसका उल्टा है, इसका क्या है कि शॉर्ट टर्म में फाइव हंड्रेड परसेंट है, मिड टर्म में वन थर्टी फाइव परसेंट जो कि शॉर्ट टर्म से भी कम, और लॉन्ग टर्म में सिक्सटी वन परसेंट जो कि मिड टर्म से भी कम है। तो ये मुझे अच्छा नहीं लगा लॉन्ग टर्म के बेसिस से। तो एक अच्छा स्टॉक आप लोग को ढूंढना चाहिए लॉन्ग टर्म के बेसिस से, शॉर्ट टर्म के बेसिस से अच्छा स्टॉक नहीं ढूंढना चाहिए। तो ये मुझे निगेटिव पॉइंट लगा। तो इसके बाद और एक दोस्तों अगर मैं इसका निगेटिव पॉइंट बोलूँ रिटर्न के बारे में, तो दोस्तों देखिए सेवनटीन जनवरी टू थाउजेंड एटीन में इसका price thirteen point three zero rupees गया था। जैसे कि अभी ये फिफ्टीन रुपीज़ गया, टू थाउजेंड एटीन में ये थर्टीन रुपीज़ गया था, पर टू थाउजेंड ट्वेंटी में क्या हो गया, मार्च में वन पॉइंट थ्री रुपीज़ तक आ गया, जो कि एकदम से डंप हो गया। तो वैसे ही हो रहा है अभी भी, जो कि अभी ये फिफ्टीन रुपीज़ का है, लोग बहुत ही खरीद रहे हैं, तो उन लोग वो लोग सोच रहे हैं कि ये बढ़ जाएगा बहुत आसानी से या फिर बहुत ही जल्दी। तो आप लोगों को क्या करना है, मैं सोल्यूशन दे दूंगा लास्ट में, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो अभी भी ये हो रहा है कि ये फिफ्टीन रुपीज़ का है और ये कभी भी दाम हो सकते हैं या फिर नहीं हो सकते हैं, मैं आप लोग को लास्ट में बोलूँगा।
तो दोस्तों नेक्स्ट अगर मैं फाइनेंशियल के बारे में बोलूँ ईयरली का, तो इसका जो रेवेन्यू वो डिक्रीज हो रहा है, जो कि एक निगेटिव पॉइंट है, और इसका प्रॉफिट और नेटवर्थ ये भी डिक्रीज हो रहा है। तो फाइनेंशियल के बेसिस से भी ये मुझे अच्छा नहीं लगा। तो इसके बाद दोस्तों इसका अगर मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बोलूँ तो इसका जो प्रोमोटर वो forty eight point seven rupees seven percent का है। तो forty eight point seven percent आप लोग बोल सकते हैं कि प्रोमोटर मिनिमम फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा होना चाहिए, पर फोर्टी एट परसेंट होना ठीक है क्योंकि रिटेलर से ज़्यादा है। पर मुझे एफ आई जो कि फॉरेन इंस्टीट्यूशन या फिर एम एफ म्यूचुअल फंड भी इसमें इन्वेस्ट नहीं कर रहे, तो ठीक है ये पेनी स्टॉक है, म्यूचुअल फंड इन्वेस्ट नहीं कर रहे। बाद में अगर ये अच्छा स्टॉक हो जाएगा तो इसमें करेगा म्यूचुअल फंड इन्वेस्ट, पर अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन और फॉरेन इंस्टीट्यूशन में भी मुझे ये कम लगा बहुत ही, तो ये भी एक शेयर होल्डिंग पैटर्न में मुझे अच्छा नहीं लगा। तो दोस्तों नेक्स्ट अगर मैं जैसे कि बोला था आप लोगों को इसका कुछ प्रोस और कुछ कॉन्स बोलूँगा, तो स्क्रीनर से अगर मैं बोलूँ तो इसका प्रोन्स इतना है नहीं, तो कॉन्स इसका बहुत ज़्यादा है। तो क्या है कॉन्स देखिए दोस्तों, company has low R O E of five minus five point five five percent, जो कि लास्ट थ्री ईयर्स में इसका इतना minus five point five five percent इसका आर ओ ई कम है, जो कि एक निगेटिव पॉइंट है। तो इसके बाद दोस्तों poor sales growth of minus two point seven nine percent over five year, तो लास्ट फाइव ईयर्स में इसका जो सेल्स ग्रोथ वो भी पोर है, तो ये भी एक नेगेटिव पॉइंट है। तो इसके बाद इसका जो डेप्थ वो भी बढ़ रहा है, तो ये भी एक नेगेटिव पॉइंट है। तो दोस्तों अभी आप लोग को क्या करना चाहिए देखिए दोस्तों, क्या होता है कि पेनी स्टॉक में ज़्यादा से ज़्यादा इंसाइडर ट्रेडिंग होता है। तो अगर आप लोग को इंसाइडर ट्रेडिंग के बारे में नहीं मालूम तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है, अच्छे से एक्सप्लेन करा हुआ है, तो आप लोग वीडियो को देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन या फिर आई बटन में दे दूंगा। तो साथ ही आप लोग देखिए दोस्तों, तो इंसाइडर ट्रेडिंग में क्या होता है कि जो इन्वेस्टर होता है बड़े बड़ा अमाउंट से जो इन्वेस्ट करता है, तो वो लोग न्यूज़ का वेट करता है पेनी स्टॉक में, एक अच्छा न्यूज़ का जो पंप हो सकते हैं। तो वो लोग क्या करते हैं कि जब एक न्यूज़ आ जाता है जैसे कि सोलर एनर्जी का, अभी गवर्नमेंट विलेजेस में, तो ये क्या कर रहा है कि सोलर एनर्जी से जो एनर्जी रिन्यूएबल होता है, जो एनर्जी क्रिएट होता है, तो वो गवर्नमेंट टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव तक बहुत ही सारा जगह में ये इन्वॉल्व हो जाएगा इसका सोलर एनर्जी का यूज़। तो, तो क्या हुआ, इस न्यूज़ के बेसिस से पब्लिक लोग सोच रहे हैं कि इसका अभी से प्राइस बढ़ जाएगा तो अभी खरीद लेता हूँ। तो उसमें इंसाइडर ट्रेडिंग क्या करते हैं कि ट्रेडर्स क्या करते हैं कि वो लोग जब खरीदता है तो ह्यूज अमाउंट में खरीदते हैं, तो ऑब्वियसली इसका जो स्टॉक का प्राइस वो बढ़ जाता है। तो वो लोग वेट करते हैं एक न्यूज़ का, तो जब ये न्यूज़ आ जाता है वो लोग प्राइस वो ज़्यादा खरीद लेता है, तो इससे वजह से प्राइस पंप हो जाता है। और पब्लिक लोग सोच रहे हैं कि आ, मैं इसमें खरीद लेता हूँ क्योंकि ये बाद में बहुत ही बढ़ जाएगा। तो ठीक है, ये शॉर्ट टर्म के लिए तो अच्छा है, पर लॉन्ग टर्म में इतना अच्छा नहीं है आप लोग के लिए। क्योंकि दोस्तों देखिए, जब एक स्टॉक, मैं ओरिएंट ग्रीन के बारे में बोलता हूँ, तो टू थाउजेंड एटीन में थर्टीन रुपीज़ तक गया था, तो फिर से ये क्यों वन रुपीज़ तक आ गया अगर ये अच्छा स्टॉक होता तो। इसका फंडामेंटली मुझे अच्छा नहीं लगा। तो बाद में ये बढ़ सकते हैं, बाद में ये अच्छा हो सकते हैं, मैं इसके बारे में नहीं बोलूँगा, पर अभी ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग नहीं है। और कोई भी एक स्टॉक आप लोग ऐसे ही खरीदना नहीं चाहिए एक न्यूज़ के बेसिस से, आप लोग को फंडामेंटली, आप लोग को रिटर्न ये सब देख के आप लोग को खरीदना चाहिए। तो जिस जिसने खरीद के रखा है इसको, अगर आप लोग ने सिक्स रुपीज़ से डाउन में खरीद के रखा है तो आप लोग होल्ड कीजिए, क्योंकि ये सिक्स रुपीज़ के नीचे इतना नहीं भी जा सकते अभी।
पर टेन रुपीज़ के नीचे ये जाएगा। तो अभी अगर ये ट्वेंटी फाइव रुपीज़ तक जाए, जा, जाएगा भी, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ तक जाना ये चांस है, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ तक जा सकता है, पर ट्वेंटी फाइव रुपीज़ टच करके ये फिर से टेन रुपीज़ के डाउन में चला आएगा जब ये थोड़ा सा ट्रेंडिंग कम हो जाएगा। तो इसलिए आप लोग को अगर किसी ने खरीद के रखा है सिक्स रुपीज़ से डाउन में तो आप लोग होल्ड कीजिए, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म में अगर फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग हो गया तो ये अच्छा रिटर्न देगा आप लोग को, जैसे कि सोलर एनर्जी का बाद में बढ़ने वाला है। तो अगर किसी ने टेन रुपीज़ से ऊपर में खरीद के रखा है तो आप लोग अभी होल्ड कीजिए, ये ट्वेंटी क्रॉस करने दीजिए या फिर ट्वेंटी रुपीज़ खोने दीजिए, जो कि हो ही जाएगा वन वीक या फिर टेन डेज़ में, क्योंकि अभी ये ट्रेंड में है। तो जब ये हो जाएगा तो आप लोग बेच देना, क्योंकि इनसाइडर ट्रेडिंग क्या करेगा, वो लोग बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में खरीद लिया, तो जब वो लोग बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में बेच देगा तो तब क्या होगा कि ये डंप हो जाएगा स्टॉक, जैसे कि टू थाउजेंड एटीन में हुआ था, आप हो गया था टू थाउजेंड ट्वेंटी में डंप हो गया था, तो वैसे होने वाला है। तो इसलिए आप लोग जब ये स्टॉक थोड़ा सा आप लोगों को प्रॉफिट दे देगा, आप लोग बेच के इससे निकल जाना। तो अभी आप लोग बहुत लोग खरीद नहीं पा रहे, तो आप लोग अभी मत खरीदना, क्योंकि ये बहुत ही ऊपर प्राइस में है। मेरे पास सोल्यूशन है, आप लोग कैसे खरीद सकते हैं, तो इसका मैं वीडियो भी बना चुका हूँ, मैं दे दूँगा लिंक, पर आप लोग अभी मत खरीदना, क्योंकि अभी आप लोग को बहुत ही हाई प्राइस में मिलने वाला है। तो इसलिए आप लोग वेट कीजिए, टेन रुपीज़ का दाम ये बहुत ही जल्द जाएगा, क्योंकि ये जब ट्रेंडिंग खत्म हो जाएगा, जब बड़ा बड़ा जो इंसाइडर ट्रेडिंग करता है, जब वो लोग इतना बड़ा स्टॉक बेच देगा शेयर्स, इतना बड़ा शेयर्स, तो तब ये डंप हो जाएगा बहुत ही जल्द। तो इसलिए आप लोग अभी मत खरीदना। और जिस जिसने लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहे हैं तो वो लोग अभी आप लोग अभी आप लोग भी मत खरीदना, क्योंकि टेन रुपीज़ के नीचे तो आ ही जाएगा ये, इतना भी ये स्टॉक का प्राइस इतना भी नहीं है वैल्यू, ये टेन रुपीज़ के नीचे का ही वैल्यू है, तो ये बहुत ही ओवर वैल्यू हो गया अभी, तो ये नीचे तक जाए जाएगा ही अभी बहुत जल्द, तो इसलिए आप लोग मत खरीदना अभी। और अगर दोस्तों आप लोग को कोई भी स्टॉक में डाउट होता है, आप लोग को खरीदना चाहिए या फिर कैसे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है या नहीं जानना चाहिए, तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं इसी बेसिस से वीडियो बनाता हूँ, साथ ही न्यूज़ के बारे में। तो दोस्तों मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मेहनत से वीडियो बनाता हूँ, तो इसलिए आप लोग को अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।